देखिए, Congress पार्टी और प्रियंका वाड्रा के सबसे चहीते Tauqeer Raza, जो नफरत फैलाने के लिए मशहूर है, उन्होंने ये चुनौती और चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर मुसलमान सड़कों पर आ जाएंगे तो संभालना मुश्किल हो जाएगा, महाभारत होगा। ये पहली बार ऐसे जहर उगलने का काम Tauqeer Raza ने नहीं किया है। इससे पहले भी Tauqeer Raza उत्तर प्रदेश के चुनाव के समय जब Congress पार्टी उन्हें मंच दे रही थी, तब वो हिंदुओं को चुनौती और चेतावनी देते हुए कह रहे थे कि मुसलमान अगर हथियार उठा लेंगे तो हिंदुस्तान में पनाह लेना मुश्किल हो जाएगा हिंदुओं के लिए। सवाल ये पैदा होता है कि जो लोग अतिक्रमण पर तो बहुत रोना रोते हैं, वो इस प्रकार के भड़काऊ भाषण पर कोई बात नहीं कहते। आज सवाल ये पैदा होता है कि कब तक दंगाइयों को, चाहे खरगोन हो, चाहे करौली हो जहां का मतलूब अहमद आज भी फरार है, चाहे खंबाट हो, चाहे जहांगीरपुरी का अंसार हो या Tauqeer Raza है, ऐसे दंगाई और दंगाई मानसिकता वाले लोगों को Congress पार्टी कब तक शरण देती रहेगी? कभी मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह शरण देते हैं, कभी प्रियंका वाड्रा और Congress पार्टी शरण देती है। और अगर वो शरण नहीं देते हैं, अगर उनका हाथ Tauqeer Raza के साथ नहीं है, तो क्या वो Tauqeer Raza से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ेंगे? क्या वो Tauqeer Raza के खिलाफ कार्रवाई की मांग करेंगे? Tauqeer Raza के खिलाफ महाराष्ट्र से लेकर छत्तीसगढ़ में कार्रवाई करेंगे, राजस्थान में कार्रवाई करेंगे? वो नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसे नफरती दंगाई मानसिकता वाले लोगों के साथ Congress का हमेशा हाथ रहता है। देखिए, जब प्रोडक्ट और पुर्जा ही खराब हो तो उस पर चाहे जितनी गिफ्ट रैपिंग की जाए या किसी भी सेल्समैन को बुलाया जाए, वो प्रोडक्ट खपेगा नहीं, क्योंकि लोकतंत्र में परिवार तंत्र का जो डिफेक्टिव प्रोडक्ट है, लोगों ने उसे रिजेक्ट कर दिया है। बहरहाल सेल्समैन नए नए ला सकते हैं। गुजरात के पिछले चुनाव में Congress पार्टी ने हार्दिक, अल्पेश और जिग्नेश को इंपोर्ट किया था और उन्होंने अपना कैंपेन हज के सहारे शुरू करने की कोशिश की थी। आज Congress पार्टी पीके चल रही है, पीके के सहारे चल रही है, प्रशांत किशोर के सहारे चलना चाहती है। जब तक प्रोडक्ट ही खराब होगा तब तक सेल्समैन क्या कर पाएगा।